बच्चों, आप समझ ही गए होंगे मैंने इशारों से क्या कहा है। मैंने कहा है, नमस्कार बच्चों, कैसे हैं आप सब? अच्छे हैं ना? तो बच्चों, आज हम लोग कक्षा तीसरी के पर्यावरण अध्ययन विषय के पाठ 22 संकेतों की दुनिया में इसे समझेंगे। आप स्क्रीन पर देख रहे हैं क्रिकेट का मैदान दिखाई दे रहा है, जिसमें खिलाड़ी खेल रहे हैं, जिसमें दूसरे चित्र में आपको अंपायर दिखाई दे रहे हैं। अंपायर का काम क्या होता है? अंपायर संकेतों के माध्यम से बताते चले जाते हैं। जैसे अगर खिलाड़ी चौका मारते हैं तो अंपायर क्या इशारा करते हैं? अंपायर ऐसा इशारा करते हैं जिससे दूर बैठे लोग समझ जाते हैं कि खिलाड़ी ने चार रन मारा है। और अगर खिलाड़ी आउट हो जाते हैं तो अंपायर का इशारा क्या होता है? अंपायर का इशारा रहता है ऊपर की तरफ उंगली उठाकर। आप यह चित्र में भी देख रहे हैं। वहीं सड़कों में हमें बहुत सारे संकेत चिन्ह दिखाई देते हैं, जैसा कि यहाँ पर तीसरे नंबर के चित्र में दिख रहा है नो पार्किंग का चिन्ह। इसका अर्थ होता है गाड़ी खड़ी नहीं करना है। बच्चों, अब हम लोग यह जानते हैं कि संकेत किसे कहते हैं। आपस में बात करने के लिए हम शब्दों का प्रयोग करते हैं, जैसे आइए, मुझे जाना है या मत जाइए। पर कई बार हम बिना बात किए अपने हाव भाव से और इशारों से भी किसी को कुछ बताते हैं या कुछ काम करने के लिए कहते हैं, और तब इसे संकेत की भाषा कहते हैं। हम बिना बोले अपने साथी तक अपनी बात अलग-अलग तरीके से पहुंचाते हैं। जैसे अगर हमारे पेट में दर्द हो रहा है तो हम अपने साथी को कैसे बताते हैं? इशारे से। हम क्या करते हैं, अपने पेट के ऊपर हाथ रखते हैं और थोड़ा झुककर अपने भाव से बताते हैं कि पेट में दर्द हो रहा है, जैसे कि मैं बता रही हूँ। ठीक इसी तरह जब हम किसी बात के लिए अपनी मंजूरी नहीं देते हैं तब हम क्या करते हैं, अपने सिर को दाएं और बाएं हिलाकर मना करते हैं। और अगर हम सामने वाले की बात से सहमत होते हैं तो अपने सिर को हम क्या करते हैं, ऊपर और नीचे उठाते हैं, मतलब हाँ। इसका अर्थ होता है हाँ और इसका अर्थ होता है नहीं। तो इस तरह बच्चों बिना बोले अपने कार्य को बताने के और भी तरीके होते हैं। क में दिया हुआ है मेहमान का अभिवादन। तो हम अपने घर में मेहमान आने पर कैसे अभिवादन करते हैं? जैसे हमारे घर में मेहमान आते हैं तब हम क्या करते हैं, अपने दोनों हाथ को जोड़कर थोड़ा सा हम अपना सिर झुकाते हैं। इसका अर्थ होता है हम उनको नमस्कार करते हैं। जब आपका दोस्त थोड़ा दूर खड़ा होता है तब आप क्या इशारा करते हैं? आप उसे बोलते हैं आ जाओ, तो आपका दोस्त आपके पास आ जाता है। और ग में दिया हुआ है पानी का गिलास मांगना। आपको जब प्यास लगती है तब आप क्या इशारा करते हैं?
तब आप यह संकेत करते हैं कि पानी का गिलास चाहिए पीने के लिए। फिर घ में दिया हुआ है मॉनिटर के रूप में सबको चुप होने को कहना। कक्षा में जब बच्चे शोर मचाते हैं तब उन्हें चुप रहने के लिए आप क्या इशारा करते हैं? आप उन्हें कहते हैं कि आप सब शांत रहिए। साथ ही आप एक संकेत भी देते हैं, मुंह के ऊपर उंगली रखकर आप कहते हैं कि आप सब शांत रहिए। वैसे ही खेलने के लिए साथी को बुलाना, आप अपने दोस्त को जब खेलने जाना होता है तब आप कहते हैं आ जाओ, मतलब खेलने चलेंगे। अब देखते हैं बच्चों संकेत से बताना। हाव भाव और संकेत हमारी बातों को दूसरे तक तो पहुंचाते ही हैं। मानव बोलने से पहले हाव भाव के द्वारा अपनी बात बताते थे, परंतु बाद में जमीन पर संकेत चिन्ह बनाकर वह अपनी बात बताने लगे। बच्चों, आपको इस चित्र में मानव का चिन्ह बना हुआ दिखाई दे रहा है जिसके हाथ में भाला रखा हुआ है। और दूसरे चित्र में आप देख रहे हैं कि एक खड़ी लाइन है जिसमें छह आड़ी लाइन बनी हुई है, मतलब शिकार पर छह लोगों के जाने का संकेत बताया गया है। और इसी तरह बच्चों, आप अपने गणित विषय में अलग-अलग प्रकार के चिन्ह देखते हैं। बच्चों, गणित के संकेत वाली यह तालिका आपके किताब में पृष्ठ क्रमांक 88 में दिया हुआ है। इसमें कुल चार खाने बने हुए हैं, जिसमें पहले खाने में क्रमांक लिखा हुआ है, दूसरे में चिन्ह बताया गया है, तीसरे में यह चिन्ह क्या दिखाता है हमें यह लिखना है, और चौथे में इस चिन्ह का क्या उपयोग होता है इसे हमें बताना है। तो चलो अब हम इसे पूरा करते हैं। क्रमांक एक में धन का चिन्ह बना हुआ है। धन का चिन्ह कैसे बना होता है बच्चों? एक आड़ी लाइन में बीच में छोटी सी खड़ी लाइन होती और दोनों का ही आकार समान होता है और यह बताता है जोड़ना। तो इसका उपयोग हम कैसे करते हैं? चार धन दो, जैसा कि आपको दिखाई दे रहा है, और इसे जब हम जोड़ते हैं तो चार धन दो बराबर छः होता है। और क्रमांक दो में लिखा हुआ है ऋण का चिन्ह। ऋण के चिन्ह का अर्थ होता है घटाना। तो चार में से जब हम दो घटाते हैं तो हमें कितना मिलता है? दो मिलता है। तो इसे हम इस तरह लिखते हैं। वैसे ही तीसरे क्रमांक पे दिया हुआ है गुणा का चिन्ह, और गुणा का चिन्ह कैसा होता है? एक तिरछी लाइन और उसमें ही दूसरी भी तिरछी लाइन होता है। इसका अर्थ होता है गुणा करना। और जब हम चार और दो का आपस में गुणा करते हैं तो इसका उत्तर क्या आता है? चार गुणित दो बराबर आठ। फिर है चौथे नंबर पर भाग का चिन्ह। और भाग का चिन्ह कैसा दिख रहा है बच्चों? भाग के चिन्ह में एक आड़ी लाइन है और उसके ऊपर में एक बिंदु है और नीचे में भी एक बिंदु है, और इसका अर्थ होता है भाग देना। तो जब हम चार अंक को दो अंक से भाग देते हैं तो कितना उत्तर आता है? चार को जब हम दो से भाग देते हैं तो हमें मिलता है दो।
फिर क्रमांक पाँच पर कौन सा चिन्ह बना हुआ है? यह चिन्ह दर्शाता है कि कौन बड़ा है। इस चिन्ह में दो आड़ी लकीरें एक तरफ जुड़ी होती हैं और दूसरे तरफ खुला भाग होता है उसका, और खुले भाग के तरफ जो अंक लिखा होता है वह बड़ा होता है, जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है। चार बड़ा है किससे? दो से। तो खुले भाग की तरफ हमने क्या लिखा हुआ है? चार अंक को लिखा हुआ है, और हम जानते हैं कि दो से बड़ा चार होता है। फिर आखिरी में दिया हुआ है ठीक इसके विपरीत। इस चिन्ह का अर्थ होता है कौन छोटा है। तो यहाँ पे हमने लिखा हुआ है दो छोटा है चार से। तो जिस तरफ ये दोनों लकीरें मिलती हैं वहाँ पर लिखा हुआ अंक छोटा होता है, जिस तरफ खुला भाग होता है वहाँ लिखे अंक से। तो बच्चों आपने यह जान लिया कि गणित के संकेत चिन्ह हमें क्या बताते हैं। अब हम देखते हैं कुछ प्रमुख संकेत चिन्ह। यह हमें सड़कों के किनारे या किसी जगह पर बना हुआ दिखाई देता है। आप देख रहे हैं लाल रंग का धन का चिन्ह बना हुआ है। यह होता है रेड क्रॉस का निशान, मतलब रेड क्रॉस एक संस्था है जिसका पहचान चिन्ह यह संकेत दर्शाता है। वैसे ही आपके स्कूल के आसपास आपने देखा होगा यह संकेत चिन्ह, जिसमें एक बालक स्कूल का बस्ता लेकर जा रहा है। और फिर नीचे दिया हुआ है हॉर्न बजाना मना है, मतलब हॉर्न का निशान बना हुआ है, साथ में उसमें आप देख रहे हैं लाल रंग का घेरा और वो कटा हुआ है। तो इसे हम देखकर जान जाते हैं कि हमें इस जगह पर गाड़ी का हॉर्न नहीं बजाना है। और चौथे नंबर पर है खतरा या डेंजर का निशान, या इसे ही हम खतरे का संकेत चिन्ह बोलते हैं। यह हमें विशेष तौर पे जहाँ पर बिजली लगी होती है, मेन स्विच होता है हमारे घरों में भी, वहाँ इसे देख सकते हैं। अब आगे देखते हैं बच्चों संकेत और उनके चिन्ह। तो संकेत और चिन्ह में एक कॉलम बना हुआ है, यह आपकी किताब के पृष्ठ क्रमांक नवासी में दिया हुआ है। इसमें संकेत के नीचे लिखा हुआ है घर का संकेत। तो क्या होगा घर का संकेत चिन्ह? चिन्ह में आप देख रहे हैं छोटी सी घर की आकृति बनी हुई है। वैसे ही पेड़ का संकेत चिन्ह हम कैसे दर्शाते हैं, जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है। फिर है सूरज का संकेत चिन्ह। सूरज का संकेत चिन्ह हम कैसा बनाते हैं बच्चों? इसमें हम एक गोलाकार आकृति बनाते हैं और उसके बाहर छोटी और बड़ी लकीरें रहती हैं जो सूर्य की किरणों को दर्शाती हैं। फिर है तारे का संकेत चिन्ह। इसके लिए आप देख रहे हैं सितारा बना हुआ है, यह हमें आसमान में दिखाई देता है। और नदी का चिन्ह कैसा होता है? नदी का चिन्ह भी आप देख रहे हैं कि एक नदी बह रही है और पानी के लिए संकेत दर्शाया जाता है छोटी-छोटी लाइन खींचकर। तो बच्चों आपने जान लिया संकेत और उसके चिन्ह को हम कैसे दर्शाते हैं।
तो इस तरह कुछ संकेत हम खुद से भी बना सकते हैं और इसके लिए निर्देश भी हम ही बता सकते हैं। मैंने अपने साथियों के लिए यह संकेत बनाया हुआ है। अब जैसे ही मैं एक बार ताली बजाऊंगी, मेरे वो साथी मेरे पास आ जाएंगे। तो देखते हैं इस खेल को। अब मैं दो बार ताली बजाऊंगी तो ये दो कदम पीछे हट जाएंगे। और जैसे ही मैं एक बार चुटकी बजाऊंगी, ये अपनी जगह पर घूम जाएंगे। और मेरे हाथ ऊपर करते ही ये अपना हाथ बांध लेंगे। और जब मैं ऐसा संकेत दूंगी तो यहाँ से ये दूर चले जाएंगे। तो आपने समझ लिया बच्चों कि हम ऐसा खेल भी खेल सकते हैं। बच्चों, अब आप देख रहे हैं कुछ और विशेष संकेत चिन्ह हैं, जिसमें सड़क के किनारे बाईं ओर अगर मुड़ने का संकेत चिन्ह होता है तब हम जान जाते हैं कि हमें बाईं ओर मुड़कर जाना है। और वैसे ही आप देखते हैं पुलिया का भी संकेत चिन्ह किस तरह दिखाई दे रहा है। फिर सड़कों के बीच बीच में आप क्या देखते हैं बच्चों, स्पीड ब्रेकर बना होता है और इसे ही गति अवरोधक कहते हैं। और अगर हमें रास्ते में जाते समय चौथे नंबर का जो चिन्ह दिखाई देता है वह रेलवे लाइन का होता है। इसे देखकर हम जान जाते हैं वहाँ पर से रेलगाड़ी आते जाते रहती है और हम सतर्क हो जाते हैं। तो बच्चों, इस तरह संकेतों की दुनिया इस पाठ में हमने क्या-क्या सीखा। आज हमने यह सीख लिया है कि हाव भाव और संकेत से अपनी बात सामने वाले तक पहुंचा सकते हैं और संकेत बताने के चिन्ह अलग-अलग प्रकार के होते हैं। संकेत चिन्ह के आधार पर हम अपनी गतिविधि करते हैं, यह आप जान चुके हैं। और कुछ परिस्थितियों में संकेत या इशारे से बात भी कर सकते हैं। वहीं हम स्वयं भी कोई संदेश देने के लिए संकेत बना सकते हैं। तो बच्चों, आज आपने संकेतों की दुनिया इस पाठ को समझ लिया है। अब इस पर आधारित कुछ अभ्यास के लिए आपको प्रश्न दिए जा रहे हैं, जिसका उत्तर आपको बताना है। प्रश्न पहला है, कक्षा में हो रहे शोर को खाली स्थान के संकेत से शांत करते हैं। तो इसका उत्तर क्या होगा बच्चों? हाँ, इसका उत्तर होगा मुंह पर उंगली रखने से। प्रश्न दूसरा है, घर में जब कोई मेहमान आते हैं तो उनका अभिवादन खाली स्थान से करते हैं। तो इसका उत्तर होगा, घर में जब कोई मेहमान आते हैं तो उनका अभिवादन नमस्कार से करते हैं। तो आपको नमस्कार लिखना है। फिर प्रश्न तीसरा है, लाल रंग वाले धन का चिन्ह खाली स्थान संस्था का होता है और इसका उत्तर होगा रेड क्रॉस। प्रश्न चौथा है, यह संकेत चिन्ह खाली स्थान को दर्शाता है। तो इसका उत्तर क्या होगा? नो पार्किंग, यानी गाड़ी खड़ी करना मना है। अब आपको गृह कार्य के लिए कुछ प्रश्न दिए जा रहे हैं, जिसे लिखकर आप इसका उत्तर अपनी कॉपी में जरूर लिखेंगे। प्रश्न पहला है, आप भूख लगने पर किस तरह बिना बोले बताते हैं?
प्रश्न दूसरा है, शिकार पर जाने के लिए कौन सा चिन्ह बनाया जाता था? प्रश्न तीसरा है, गणित में जोड़ना, घटाना और बराबर के लिए चिन्ह बनाइए। प्रश्न चौथा है, ट्रैफिक सिग्नल में लाल रंग दिखने पर हम क्या करते हैं? तो बच्चों, आज का यह पाठ यहीं समाप्त होता है। धन्यवाद। जय छत्तीसगढ़।